प्रेरक कहानी एक बुद्ध और चक्षुपाल एक बार खगवान बुद्ध जेत्वन विहार में रह रहे थे भिख्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे उनके आगमन के साथ उनकी दिन्चर्या, व्यभार और गुनों की चर्चा भी हुई भिख्षु चक्षुपाल अंधे थे एक दिन विहार के कुछ भिक्षुओं ने कुछ मरे हुए कीडों को चक्षुपाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चक्षुपाल की निंदा करनी शुरू कर दी कि उन्होंने इन जीवित प्राणियों की हत्या की. भगवान बुद्ध ने निंदा कर रहे उन भिक्षुओं को बुलाया और पूछा कि क्या तुमने भिक्षु को कीडे मारते हुए देखा है उन्होंने उत्तर दिया नहीं इस पर भगवान बुद्ध ने उन साधकों से कहा कि जैसे तुमने उन्हें कीडों को मारते हुए नहीं देखा वैसे ही चक्षुपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीडों को जान बूच कर नहीं मारा है इसलिए उनकी भर्थसना करना उचित नहीं ह भिक्षों ने इसके बाद पूछा कि चक्षुपाल अंधे क्यों हैं? उन्होंने इस जन्म में अथवा पिछले जन्म में क्या पाप किये? भगवान बुद्ध ने चक्षुपाल के बारे में कहा कि वे पूर्व जन्म में एक चिकित सकते. एक अंधी स्त्री ने उनसे वादा किया था कि यदि वे उसकी आखें ठीक कर देंगे तो वह और उसका परिवार उनके दास बन जाएंगे. स्त्री की आखें ठीक हो गई पर उसने दासी बनने के भय से यह मानने से इंकार कर दिया. चिकित्सक को तो पता था कि उस स्त्री की आखें ठीक हो गई है वह जूट बोल रही है उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्षुपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई वह कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्षुपाल जरा भी नहीं पसीजा इस पाप के फलस्वरूप अगले जन्म में चिकित्सक को अंधा बनना पड़ा प्रेरक कहानी दो परिश्रम और धैर्य एक बार भगवान बुद्ध अपने अनुलाईयों के साथ किसी गाउ में उपदेश देने जा रहे थे उस गाउ से पूर्व ही मार्ग में उन लोगों को जगज गह बहुत सारे गड़े खुदे हुए मिले बुद्ध के एक शिष्य ने उन गड़ों को देखकर जिग्यासा प्रकट की आखिर इस तरह गड़े का खुदे होने का तातपर्य क्या है बुद्ध बोले पानी की तलाश में किसी व्यक्ति ने इतने गड़े खुदे है यदि वह धैर्य पूर्वक एक ही स्थान पर गड़े खुदता तो उसे पानी अवश्य मिल जाता पर वह थोड़ी देर गड़ा खुदता और पानी न मिलने पर दूसरा गड़ा खुदना शुरू कर देता व्यक्ति को परिश्रम करने के साथ धैर्य भी रखना चाहिए प्रेरक कहानी तीन अमरित की खेती एक बार भगवान बुद्ध भिक्षा के लिए एक किसान के यहां पहुँचे तथागत को भिक्षा के लिए आया देखकर किसान उपेक्षा से बोला श्रमण मैं हल जोतता हूँ और तब खाता हूँ तुम्हे भी हल जोतना और बीज बोना चाहिए और तब खाना खाना चाहिए बुद्ध ने कहा महाराज मैं भी खेती ही करता हूँ इस पर किसान को जिग्यासा हुई और वह बोला मैं न तो तुम्हारे पास हल देखता हूँ ना वैल और ना ही खेती का स्थल तब आप कैसे कहते हैं कि आप भी खेती ही करते हूँ आप कृप्या अपनी खेती के संबंध में समझाए बुद्ध ने कहा महाराज मेरे पास च्रधा का बीज, तपस्या रूपी वर्षा और प्रजा रूपी जोत और हल है पाप भी रूता का दंड है, विचार रूपी रस्सी है, स्मृती और जागरूपता रूपी हल की फाल और पेनी है मैं वचन और कर्म में सन्यत रहता हूँ मैं अपनी इस खेती को बेकार घास से मुक्त रखता हूँ और आनंद की फसल काट लेने तक प्रयत्नशील रहने वाला हूँ अप्रमाद मेरा बैल है जो बाधाएं देखकर भी पीछे मुह नहीं मोरता है वह मुझे सीधा शांती धाम तक ले जाता है इस प्रकार मैं अमरित की खेती करता हूँ प्रेरक कहानी चार दान की महीमा भगवान बुद्ध का जब पाटले पुत्र में शुभागमन हुआ तो हर व्यक्ति अपनी अपनी सामपत्तिक स्थिती के अनुसार उन्हें उभार देने की योजना बनाने लगा राजा बिंबिसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रत्न उन्हें पेश किये बुद्धदेव ने सब को एक हाथ से सहर्ष स्वीकार किया इसके बाद मंत्रियों, सेठों, साहुकारों ने अपने अपने उफार उन्हें अर्पित किये और बुद्धदेव ने उन सब को एक हाथ से स्विकार कर लिया इतने में एक बुढ़िया लाठी टेकते बहां आई बुद्धदेव को प्रणाम कर वह बोली भगवन जिस समय आपके आने का समाचार मुझे मिला उस समय मैं यह अनार खा रही थी मेरे पास कोई दूसरी चीज ना होने के कारण मैं इस अधखाए फल को ही ले आई हूँ जदी आप मेरी इस तुछ भेंट स्विकार करें तो मैं अहोभाग्य समझूंगी भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल ग्रहन किया राजा बिम्बिसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुद्ध देव से कहा भगवन शमा करें एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ हम सबने आपको कीम्ती और बड़े बड़े उभार दिये जिन्हें आपने एक हाथ से ग्रहन किया लेकिन इस बुढ़िया द्वारा दिये गए छोटे एवन जूठे फल को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया ऐसा क्यों? यह सुन बुद्ध देव मुस्कराए और बोले राजन आप सबने अवश्य बहमूल्य उफार दिये हैं किन्तो यह सब आपकी संपत्ती का दस्वा हिस्सा भी नहीं है आपने यह दान दीनों और गरीबों की भलाई के लिए नहीं किया है इसलिए आपका यह दान सात्वित दान की श्रेनी में नहीं आ सकता इसके विपरीट इस बुढ़िया ने अपने मुह का कौर ही मुझे दे डाला है भले ही यह बुढ़िया निर्धन है लेकिन इसे संपत्ती की कोई लालसा नहीं है यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले हरिदय से दोनों हाथों से स्वीकार किया है